हेडिंग डालो tax deduction at source, tax deduction at source, section 51, एक ही सेक्शन है, एब्रीवेटेड एज टीडीएस। ये टीडीएस जीएसटी वाला है, income tax में भी है, कहीं कंफ्यूज कर जाओ। टीडीएस का मतलब होता है जो पर्सन पेमेंट कर रहा है, सारी पेमेंट रिसिपिएंट को ना करके कुछ परसेंटेज वो बेटा टीडीएस काट लेता है और गवर्नमेंट के अकाउंट में जमा करवा देता है। टीडीएस जो भी पर्सन पेमेंट कर रहा होता है उस पर्सन को क्या होता है बेटा, एक पर्टिकुलर परसेंटेज से वो टीडीएस काटता है और गवर्नमेंट के अकाउंट में क्या करता है, वो डिपॉजिट करता है। तो यहाँ मैं जो जीएसटी वाला टीडीएस ले रहा हूँ, income tax में भी आएगा बेटा, वो income tax में कंसीडर करेंगे। एक ही सेक्शन है 51। एक तो ये नया चैप्टर इंट्रोड्यूस हुआ है अपने न्यू स्कीम में, जैसे प्लेस ऑफ सप्लाई ओल्ड में नहीं था, न्यू में था, ऐसे ये भी है। तो इनके आने की पॉसिबिलिटी है बेटा इन चैप्टर्स की। क्या चीज़ है ये, कंडीशन पे ध्यान दो। एक पर्सन होगा सप्लायर, ये कोई भी हो सकता है, जीएसटी रजिस्टर्ड पर्सन होना चाहिए, वो चाहे नॉर्मल स्कीम में हो चाहे कंपोजिशन स्कीम में हो, होना चाहिए ये जीएसटी रजिस्टर्ड। नॉर्मल में भी हो सकता है और कंपोजिशन में भी। इसने सप्लाई करी रिसिपिएंट को, रिसिपिएंट होने चाहिए स्पेसिफाइड पर्सन, स्पेसिफाइड डिफाइन कर रखे हैं प्रॉपर, अभी लूंगा छह सात पर्सन है, इकट्ठा लूंगा कंफ्यूज हो जाओगे। अभी एक ही नाम दे देते हैं इन सबका मिला के, स्पेसिफाइड पर्सन, यानी कि हर रिसिपिएंट के ऊपर नहीं है, रिसिपिएंट क्या होने चाहिए, specified person. Contracted value of supply, contracted value of taxable supply, ये अगर ढाई लाख से ज्यादा है, supplier registered person, registered composition में भी हो सकता है, नॉर्मल में भी हो सकता है। Recipient must be specified person, specified खाली गवर्नमेंट बॉडीज हैं और कोई नहीं है यहाँ पर बेटा। अभी एक मिनट के लिए याद कर लो, रिसिपिएंट कौन होने चाहिए, गवर्नमेंट बॉडी। प्रॉपर डेफिनेशन है, देखेंगे। कॉन्ट्रैक्टेड वैल्यू ऑफ सप्लाई ढाई लाख से ज्यादा होनी चाहिए, तो तब जब ये बेटा स्पेसिफाइड पर्सन पेमेंट करेगा।
At the time of making payment. जब जब स्पेसिफाइड पर्सन पेमेंट करेगा टीडीएस काट के क्या करेगा बेटा, ये पेमेंट करेगा। At the time of making payment TDS shall be deducted on payment actually made. TDS shall be deducted on payment actually made. Sir, what is the rate of TDS? CGST एक परसेंट काटेगा, एसजीएसटी एक परसेंट, और अगर आईजीएसटी हुआ तो दो परसेंट। एज्यूम नहीं कर रहा, लो के अंदर रेट है ये। सप्लायर रजिस्टर्ड होना चाहिए, वो नॉर्मल स्कीम में भी हो सकता है, कंपोजिशन स्कीम में भी हो सकता है। कॉन्ट्रैक्टेड वैल्यू ऑफ सप्लाई ढाई लाख से ज़्यादा होनी चाहिए। कंडीशन है बेटा ये। रिसिपिएंट कौन होना चाहिए? स्पेसिफाइड पर्सन होना चाहिए। ये तीनों पॉइंट सेटिस्फाइड हैं। Supplier GST registered, contractual value of supply ढाई लाख से ज़्यादा, recipient must be specified person. तीनों पॉइंट अगर सेटिस्फाइड हैं, जब जब पेमेंट होगी तब तब टीडीएस काट के क्या होगी बच्चे, पेमेंट होगी। सर किस रेट से टीडीएस काटेगा? इंट्रा स्टेट सप्लाई है तो क्या लगा होगा? सीजीएसटी एसजीएसटी एक एक परसेंट। इंटर स्टेट सप्लाई है तो क्या लगा होगा? आईजीएसटी दो परसेंट के हिसाब से टीडीएस काट के ये जमा करवाएगा। इसको टीडीएस काटना है, इसको लॉ की लैंग्वेज में बोलते हैं TDS deductor under section 51। Section ही पूरी एक ही है 51। आज से पहले कहाँ वर्ड यूज हुआ था ये टीडीएस डिडक्टर अंडर सेक्शन? आरसीएम वाले में जब बोला था पूरा चैप्टर आएगा, अब समझ में आएगा आपके ये। ठीक है, ये टीडीएस काट रहा है। जिस पर्सन का टीडीएस डिडक्ट होता है उसे क्या बोलते हैं? टीडीएस डिडक्टी। टीडीएस काट के बेटा ये स्पेसिफाइड पर्सन टीडीएस काटेगा, अगले महीने की 10 तारीख तक इसको टीडीएस जमा करवाना होता है। जिस भी पर्टिकुलर डेट पे इसने टीडीएस काटा, एक पर्टिकुलर मंथ में जितने भी टीडीएस कटे कब तक डिपॉजिट होंगे बेटा? टेंथ ऑफ नेक्स्ट मंथ। तो TDS so deducted shall be deposited by tenth of next month.
अगले महीने की 10 तारीख तक ये क्या कर देगा बेटा, टीडीएस डिपॉजिट कर देगा। इसके एंगल से पढ़ा रहा हूं अभी मैं। पहला काम ये टीडीएस काटेगा, जो टीडीएस कट गया इमीडिएट बेसिस पे जमा नहीं कराना, अगले महीने की 10 तारीख तक जमा करवाना है। अगले महीने की 10 तारीख तक ही ये टीडीएस डिडक्टर अपनी रिटर्न फाइल करेगा। इसकी रिटर्न का फॉर्म होता है GSTR 7। TDS deductor shall file his return in GSTR 7 by 10th of next month. दोनों पॉइंट को भी इकट्ठा करके बोलो, दोनों पॉइंट को इकट्ठा करके बोलने बेटा। तो अगले महीने की 10 तारीख तक रिटर्न भी फाइल करनी है, अगले महीने की 10 तारीख तक tax भी जमा करवाना है। अगले महीने की 10 तारीख तक रिटर्न, अगले महीने की 10 तारीख तक tax जमा होगा। सर अगर tax जमा करवाने में लेट हो गए, tax का मतलब टीडीएस, तो क्या हो जाएगा बेटा, interest at the rate of 18% per annum shall apply. यहाँ तो इंटरेस्ट भी कंप्यूट करना सिखाऊंगा, नया चैप्टर है। 10 तारीख तक है बेटा, 10 तारीख तक जमा करा दिया, इट्स ओके। अगर 10 तारीख से लेट हो गया तो टीडीएस तो देना पड़ेगा along with interest. Rate of interest is 18% per annum. ठीक है जी, रिटर्न फाइल करनी है बेटा tenth of next month GSTR 7 में। जब ये बेटा टीडीएस जमा करवा देगा, तीसरा काम तो एक सर्टिफिकेट तैयार करता है ये कि मैंने बला बला पर्सन का इतने परसेंटेज से क्या काटा है, टीडीएस काटा है। पोर्टल पे ही देता है वो जीएसटीआर सेवन ए में। वो कितने दिन के अंदर जाता है, 5 दिन के अंदर अंदर। 5 दिन कहाँ से, जिस दिन उसने टीडीएस डिपॉजिट कर दिया, स्पेसिफाइड पर्सन ने जिस दिन टीडीएस डिपॉजिट कर दिया, वहां से 5 दिन के अंदर अंदर वो क्या देगा बेटा, डिडक्टी को टीडीएस सर्टिफिकेट देगा। डिडक्टी को टीडीएस सर्टिफिकेट देगा। ऑनलाइन ही होता है जीएसटीआर सेवन ए में, इसमें कुछ नहीं होता, डिटेल होती है कि हमने कितने वैल्यू की सप्लाई ली है, हमने कितने की पेमेंट करी है, हमने कितना टीडीएस काटा है। ये डिटेल किसमें जाती है बेटा आपकी, टीडीएस सर्टिफिकेट। कौन देता है, किसको देता है, डिडक्टर देता है डिडक्टी को। कब तक देता है, 5 दिन के अंदर अंदर। 5 दिन कहां से, 10 तारीख नहीं बोल रहा हूं बेटा मैं, जिस दिन उसने टीडीएस जमा करवाया होगा। भाई हो सकता है टीडीएस उसने 6 तारीख को ही जमा करा दिया हो, 10 तारीख तो मैक्सिमम डेट है ना, तो 6 से 5 दिन के अंदर अंदर, 7 तारीख को जमा कराया हो, वहां से 5 दिन के अंदर अंदर, हो सकता है 12 तारीख को जमा कराया हो, लेट हो गया, तो 12 तारीख से 5 दिन के अंदर अंदर। तो तीसरा काम जो इसको करना होता है, TDS deductor shall furnish TDS certificate. Form क्या है इसका? सेवन है। TDS deductor shall furnish TDS certificate to deductee, मतलब supplier, within five days from the date of deposit of TDS. बस एक दो पॉइंट हो रहे हैं, चैप्टर ही खत्म हो जाएगा ये। टाइम पूरा लगेगा, डेढ़ दो घंटे एनालाइज ही करवाना है मैंने। फिलहाल जरा कंडीशन पे आ जाओ। Condition number one, supplier GST registered person होना चाहिए। नॉर्मल में भी हो सकता है, कंपोजिशन में भी हो सकता है। कंडीशन नंबर टू बेटा, value, contractual value of supply ढाई लाख से ज्यादा होने चाहिए। Condition number third, recipient must be specified person. Specified अभी लिखवाऊंगा पांच मिनट के बाद बेटा, अभी याद कर लेना गवर्नमेंट बॉडी। ये सारे पॉइंट सेटिस्फाइड हैं तो क्या होगा, स्पेसिफाइड पर्सन जब जब पेमेंट करेगा टीडीएस काट के पेमेंट करेगा। What is the rate of TDS बेटा? सीजीएसटी एसजीएसटी वन परसेंट ईच, आईजीएसटी है तो टू परसेंट। ऐसे बोल दो इंट्रा स्टेट सप्लाई है तो one percent each, inter state supply है तो आईजीएसटी टू परसेंट। टीडीएस काट के अगले महीने के दस तारीख तक गवर्नमेंट के अकाउंट में जमा करवा देगा। अगले महीने की दस तारीख तक जीएसटीआर सेवन फाइल करेगा। और जब उसने टीडीएस जमा करवाया, वहां से पांच दिन के अंदर अंदर टीडीएस सर्टिफिकेट तैयार करके डिडक्टी को प्रोवाइड कर देगा। ऑनलाइन पोर्टल पे जाता है जीएसटीआर सेवन ए में। ठीक, इसने जो टीडीएस जमा करवा दिया, पैसा तो इसी का ही है भाई। मान लेते हैं दस लाख रुपए की वैल्यू थी, दस लाख का दो परसेंट कितना हो जाएगा, बीस हजार। वो बीस हजार का टीडीएस काट के क्या कर देगा, ये गवर्नमेंट के अकाउंट में जमा करवाएगा अगले महीने की दस तारीख तक। तो इस पैसे का होगा क्या, कहाँ जाएगा ये पैसा? पैसा तो एंड ऑफ द डे है तो इसका, वो जमा क्या करवा दिया इसने, टीडीएस के तौर पे जमा करवा दिया। वर्ड्स पे एम्फेसिस लेना, ये जो टीडीएस जमा करवाएगा ये इसके ऑटोमेटिक इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर में आ जाएगा। ये जो टीडीएस जमा करवाएगा ये ऑटो पॉपुलेटेड होके इसके किस में आ जाएगा बेटा, इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर। इसी का पैसा है, इसके पास वापस आ गया, कैश लेजर में आ गया। अभी इसको कहीं मर्जी यूज करे।
कोई tax देना है, कोई इंटरेस्ट देना है, कोई पेनल्टी देनी है, कोई फी देनी है, कहीं मर्जी क्या कर सकता है बेटा, ये यूज कर सकता है। भाई टीडीएस काट लिया, गया कहाँ ये, जमा भी हो गया, तो पैसा तो इसी का था ये सप्लायर का, ये सप्लायर के किसमें आ जाएगा, ऑटो पॉपुलेटेड होके इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर में आ जाएगा। अब शायद आपको बेटा लॉजिक समझ में आया कि 10 तारीख ही क्यों ली, क्योंकि 10 तारीख तक ये टीडीएस जमा करवाएगा, सॉफ्टवेयर को काम टाइम लगेगा पोर्टल को बेटा, फिर जाके 13 या 14 तारीख तक इसके ई कैश लेजर में आ जाएगा। ई कैश लेजर में आएगा, 20 तारीख तक इसको tax जमा करवाना होता है, इसकी भी तो ड्यू डेट आएगी ना, तो उसमें क्या कर लेगा, इसको ये यूज कर लेगा। तो पैसा कहीं गया नहीं है, कहीं आपको लगे पैसा कहाँ गया, वो टीडीएस इसी का था जो इसके इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर में आ जाएगा। दिमाग में एक क्वेश्चन आ सकता है, गवर्नमेंट का पर्पस क्या सोल्व हो रहा है, टीडीएस से क्या पर्पस सोल्व हुआ, वो चैप्टर के आखिरी में बताऊंगा कि क्या पर्पस सोल्व होता है। अभी एक चीज याद रखना, इससे सप्लाई गवर्नमेंट के रडार पे आ जाती है। ये जैसे ही बेटा 50 लाख की सप्लाई है, 50 लाख का 2% मान लेता हूं, कितना हो गया 1 लाख। ये 1 लाख टीडीएस जैसे ही जमा करेगा तो गवर्नमेंट को पता चल जाएगा कि इस पर्सन ने 50 लाख की सप्लाई करी है। रिवर्स कैलकुलेशन कर लेंगे वो, 1 लाख अपने आप में 2% है, व्हाट वुड बी 100%, कितना हो जाएगा 50 लाख। तो गवर्नमेंट वेट करेगी नालायक अपनी रिटर्न में दिखाता भी है या नहीं, ये पर्सन अपने रिटर्न में शो कर भी रहा है या नहीं। अगर रिटर्न में शो नहीं करा, गवर्नमेंट पकड़ लेगी बेटा। कहां से पकड़ लेगी, इसने टीडीएस काट रखा है, यहां से पता चल जाएगा कि इस पर्सन ने क्या कर रखी है, सप्लाई करी है। भाई सप्लाई करी होगी तभी तो पेमेंट है, पेमेंट है तो उसके ऊपर क्या है साहब, टीडीएस है। वो चाहे income tax हो चाहे जीएसटी हो, टीडीएस का पर्पस ही ये होता है कि गवर्नमेंट के नोटिस में आ जाती हैं चीजें। मुझे यहां से जो भी पेमेंट मिलेगी Vaibhav Jalan Classes से, income tax की बात कर रहा हूं बेटा, पढ़ाऊंगा, उसमें टीडीएस कटेगा मेरा। 194 जे प्रोफेशनल सर्विस है, टीडीएस कट के मुझे क्या मिलेगी, पेमेंट मिलेगी। पर वो मेरा नुकसान नहीं है। कल को जब मैं अपना tax निकालूंगा income tax में, उतना tax मैं क्या कर दूंगा, सेट ऑफ कर लूंगा कि इतना तो मैं ऑलरेडी पे कर चुका हूं। सर गवर्नमेंट का क्या पर्पस एक्स्ट्रा सोल्व हो रहा है, क्या पता मैं अपनी रिटर्न में से शो ही ना करता, income tax में क्या पता शो ही ना करता, अब मैं 100% शो करूंगा क्योंकि मुझे पता है टीडीएस कट के गवर्नमेंट के नॉलेज में जा चुका है बेटा, वो 100% मेरी income में चेक करेंगे कि ये शो कर रहा है या नहीं। Are you getting my point? तो पर्पस क्या है वो चैप्टर के आखिरी में, अभी फिलहाल जरा रटते हैं कि सिस्टम कैसे चलता है। इसे कंडीशन फॉर्म में जरा एक बार लास्ट टाइम बोल दो। Condition number 1, supplier must be registered person. Normal scheme में भी हो सकता है, कंपोजिशन में भी हो सकता है। Condition number 2, contractual value of taxable supply 2.5 lakh से ज्यादा, मतलब क्या अभी देखेंगे। Condition number 3, Recipient must be specified person. तीनों कंडीशन सेटिस्फाइड है तो क्या जब जब स्पेसिफाइड पर्सन पेमेंट करेगा टीडीएस काट के पेमेंट करेगा। What is the rate of TDS? Intra state supply है तो 1% ईच, सीजीएसटी 1%, एसजीएसटी 1%। इंटर स्टेट सप्लाई है तो आईजीएसटी 2% टीडीएस काट के जमा करवाएगा। अब प्रोसीजर पे आ जाओ, इसके ऊपर क्या-क्या ऑब्लिगेशन है, ये 3-4 काम करेगा। पहला काम, अगले महीने की 10 तारीख तक टीडीएस जमा करवाएगा, अदरवाइज इंटरेस्ट लग जाएगा at the rate of 18% per annum. Number 2, अगले महीने की 10 तारीख तक ही अपनी रिटर्न फाइल करेगा, जीएसटीआर 7। अगले महीने की बेटा, अगले महीने नहीं बोलना चाहिए, जब टीडीएस जमा करवाएगा वहां से 5 दिन के अंदर अंदर ये सप्लायर को क्या करेगा बेटा, टीडीएस सर्टिफिकेट देगा ऑनलाइन पोर्टल पे जीएसटीआर सेवन ए। और जितना भी टीडीएस इसने जमा करवाया है ये ऑटोमेटिक इसके इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर में आएगा। तो जब मैं पढ़ाऊंगा ना इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर, इसमें कौन-कौन सा अमाउंट आता है, इसमें टोटल 3 अमाउंट आते हैं। एक तो जो असेसी कैश में जमा करवाता है, <clears throat> नंबर 2 जो उसका टीडीएस कटा हुआ है, नंबर थर्ड एक चैप्टर और है टीसीएस, इसके बाद टीसीएस भी लूंगा जो उसका टीसीएस कटा हुआ है। ये 3 चीजें आती हैं किसमें, इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर में। कौन सी, एक तो असेसी जो खुद कैश जमा करवा रहा है, नंबर 2 टीडीएस जो उसका कटा हुआ है, नंबर थर्ड टीसीएस। तो ये लिख लिया आपने। चौथी और लास्ट लाइन लिख दो, TDS so deposited, TDS so deposited by TDS deductor will be credited in, कहां पर जाएगा, electronic cash ledger of supplier. उसी का पैसा है, उसको वापस मिल रहा है। सर फिर टीडीएस काटा भी क्यों है बेटा, गवर्नमेंट के रडार पे आ गई है कि इतनी सप्लाई हुई है। ये वैट के जमाने से था, ये वैट से कॉपी मारा है इसे। यहां तक कोई दिक्कत? एक बार स्पेसिफाइड पर्सन लिखवा के खत्म करूं फिर एनालिसिस स्टार्ट करते हैं ना। कौन कौन है specified person? Specified person for the purpose of TDS. Number 1, department और establishment of central government, state government.
गवर्नमेंट बॉडी हो गई बेटा, सेंट्रल गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट के जितने भी डिपार्टमेंट हैं। Number two, local authority, MCD, DDA, NDMC, ग्राम पंचायत, ये सब क्या है बेटा? Local authority. Number third, government agencies, ED, CBI, सुने होंगे सारे, ये सब क्या है बेटा आपके गवर्नमेंट एजेंसीज। चौथा, such other person as may be notified. पहला कौन सा हो गया भाई? डिपार्टमेंट, याद कर लो ये अभी, डिपार्टमेंट और establishment of central government. Number two local authority. Number third बेटा government agency. Number fourth notified person. Notified हो चुके हैं वो और याद करो कौन कौन नोटिफाइड हुआ है, इसके नीचे लिख दूं। Number one public sector undertaking, क्या होता है भाई ये? अरे किसको बोलते हैं पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग? गवर्नमेंट कंपनी। इतना क्यों दिमाग लगा रहे हो? नाम नहीं सुना क्या? स्वाद सुना है, फिर आंसर क्यों नहीं दिया? पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग, सोसाइटी, सारी सोसाइटी नहीं, गवर्नमेंट की society established by central government, state government, local authority. CG बोले तो सेंट्रल गवर्नमेंट, एसजी बोले तो स्टेट गवर्नमेंट, एलए बोले तो लोकल अथॉरिटी। ये है स्पेसिफाइड पर्सन। तीसरा, कोई भी अथॉरिटी, कोई भी बोर्ड, कोई भी बॉडी जो सेटअप हुई है, number one by an act of ICAI, by an act of parliament या by an act of state legislature. Central law है तो पार्लियामेंट, स्टेट के हैं तो स्टेट लेजिस्लेचर। कोई अथॉरिटी, कोई बोर्ड, कोई बॉडी जो या तो पार्लियामेंट ने बनाई है या स्टेट लेजिस्लेचर ने बनाई है। कोई अथॉरिटी, कोई बोर्ड, कोई बॉडी जो या तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने बनाई है बेटा, पार्लियामेंट ने, या स्टेट लेजिस्लेचर ने, उसमें भी इन विच 51% और मोर पार्टिसिपेशन।
by way of equity और कंट्रोल बाय गवर्नमेंट। सी पॉइंट को इकट्ठा करके पढ़ो, कैसे पढ़ें। कोई अथॉरिटी है, कोई बॉडी है, कोई बोर्ड है जो या तो पार्लियामेंट ने बनाया है, स्टेट लेजिस्लेचर ने बनाया है, जिसमें गवर्नमेंट का स्टेक 51% या उससे ज्यादा है। कोई अथॉरिटी, कोई बॉडी, कोई बोर्ड जो या तो पार्लियामेंट ने बनाया या स्टेट लेजिस्लेचर ने बनाया, जिसमें गवर्नमेंट का स्टेक क्या है बेटा, 51% या उससे ज्यादा। तो टोटल ये चार पर्सन हैं जो specified person. By and large सारी क्या है बेटा, ये गवर्नमेंट बॉडीज हैं। चारों इकट्ठा करो जरा जल्दी से। लिख लिया? हटाऊं? बोलो। सबसे पहला डिपार्टमेंट और establishment of central government, state government. Number two local authority. Number third government agency. Number fourth बेटा नोटिफाइड पर्सन। नोटिफाइड पर्सन में आओ। Number one public sector undertaking. Number two society, central government की, स्टेट गवर्नमेंट की या लोकल अथॉरिटी की। नंबर थर्ड कोई अथॉरिटी है, कोई बॉडी है, कोई बोर्ड है जो या तो पार्लियामेंट ने बनाया है या स्टेट लेजिस्लेचर ने बनाया है, जिसमें 51% या उससे ज्यादा स्टेक किसका है बेटा, गवर्नमेंट का है। ये पर्सन माने जाएंगे स्पेसिफाइड पर्सन। अगर रिसिपिएंट ये हैं तभी टीडीएस के प्रोविजन लगेंगे। कुल मिला के बेटा गवर्नमेंट के ऊपर ही काम बढ़ा दिया कि आपको टीडीएस काटना पड़ेगा। अब मुझे ये बताओ, क्योंकि टीडीएस काटना पड़ेगा तो भाई ये टीडीएस जमा भी कराएंगे, काट के रिटर्न भी फाइल करनी है, तो इनका रजिस्ट्रेशन होना चाहिए नहीं होना चाहिए? आंसर इज जो पर्सन टीडीएस डिडक्टर हैं, रजिस्ट्रेशन इज ऑलवेज मैंडेटरी। यहाँ 10 लाख, 20 लाख, 40 लाख चेक नहीं करते। TDS deductor is under an obligation to get himself registered under section 24। 24 है कंपलसरी रजिस्ट्रेशन, जहां टर्नओवर चेक नहीं करते। तो एक नीचे नोट डाल दो, रजिस्ट्रेशन वाला चैप्टर भी सिलेबस में है। TDS deductor is under an obligation to get himself registered under section 24.
नया चैप्टर है बेटा जो आपकी स्कीम में है, तो इसलिए एक एक चीज़ कवर करते हुए चलो। एक तो क्वेश्चन फॉर्म में बना लो कि वो कौन कौन सी कंडीशन है जिसके सेटिस्फाइड होने पर टीडीएस के प्रोविजन एप्लीकेबल होते हैं। एक बार लास्ट टाइम बता दो फिर लिखवाता हूँ। Number one, supplier must be GST registered. Number two, contractual value of taxable supply exceeds ढाई lakh. Number third, recipient must be specified person. Specified कौन है ये सारे, तो क्वेश्चन फॉर्म में लो। List the condition on the satisfaction of which provision of TDS under section 51 applies. List the condition on the satisfaction of which provision of TDS under section 51 shall apply. बच्चे की क्वेरी है यूटीजीएसटी हो तो यार एक बारी में एक होगा बेटा, जहां जहां एस है वहां वहां यू है, ठीक है ना। चलो कंडीशन बोलो। Number one, supplier must be registered person. Bracket में लिख लेना रजिस्ट्रेशन कहीं पर भी हो, चाहे नॉर्मल में चाहे कंपोजिशन में, रजिस्टर्ड होना चाहिए। Supplier must be registered person. Contractual value of taxable supply must exceeds ढाई लाख। तीसरा, recipient must be specified person. Specified person जरूर डिफाइन करें आना exam में कौन कौन है।
डिपार्टमेंट और establishment of central government, state government, local authority, government agency, notified person. Notified तीन है, पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग बेटा, society, central government, state government, local authority की, या कोई भी अथॉरिटी, बॉडी और बोर्ड जो या तो पार्लियामेंट का या स्टेट लेजिस्लेचर का, जिसमें गवर्नमेंट का स्टेक 51% या उससे ज्यादा। पांच पांच बार रिपीट हो रहा है नालायक, फिर भी बोलते हैं स्पीड तेज। चलो आगे, अभी तो दो तीन बार और हो जाएगा चैप्टर खत्म होने तक। बढ़े, चलो अब एनालिसिस स्टार्ट करवाता हूँ। चैप्टर तो निपट गया ये। प्रोसीजर काम क्या है, अगले महीने की 10 तारीख तक जमा करा दे टीडीएस भाई, 10 तारीख तक ये अपनी जीएसटीआर 7 रिटर्न फाइल कर दे, और टीडीएस जब जमा करा दे वहां से 5 दिन के अंदर अंदर जीएसटीआर 7 ए टीडीएस सर्टिफिकेट सप्लायर को दे दियो, और जो टीडीएस कट के जमा हुआ है वो ऑटो पॉपुलेटेड होके कहाँ चला जाएगा आपके साथ इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर में। और कैश का यूटिलाइजेशन वाइडर होता है, कहीं मर्जी यूज कर ले। ओके रिपोर्ट। अब एग्जाम्पल फॉर्म में निपटाता हूं पूरा चैप्टर। आप लिख रहे हैं मेरे साथ साथ। सप्लायर जैन लिमिटेड, आप अपना सरनेम लिख लेना। रिसिपिएंट डीडीए स्पेसिफाइड है, यस, लोकल अथॉरिटी। इसने इसको करी सप्लाई ऑफ गुड्स या सप्लाई ऑफ सर्विस भी हो सकती है। एसओजी बोले तो supply of goods, SOS supply of service. Full form लिख लो किसी कोने में। SOG supply of goods, SOS as and when required. Doctor नहीं लिखते एसओएस, डॉक्टर लिखते नहीं OD, BD, TDS, HS, SOS. दवाइयों के आगे ये पक्का नालायक केमिस्ट वाले से पूछते होंगे भाई कैसे लेनी है दवाई। दुष्टो पढ़े लिखे हो, वो डॉट बनते हैं गवारों के लिए। OD once in a day, BD दिन में 2 बार, टीडीएस तड़के दोपहर शाम दिन में 3 बार, एचएस रात को सोते time, SOS as and when required. किसी केमिस्ट वाले से पूछ मत लेना ये दवाई कैसे लेनी है, अपने आप देख लेना क्या होता है। एनी वापस आओ, टाइम पास। हाँ जी, supply please, please value please sir लिखवा दो ना वो क्या था। <laughs> अरे अपना कॉमर्स खत्म हो नहीं रहा यार। चलो वैल्यू ऑफ सप्लाई 2 लाख, जीएसटी मान लेते हैं 12% वाली आइटम है, चौबीस हजार, दो लाख चौबीस हजार। चलो शुरू हो जाता है, यहाँ से शुरू करूंगा। पहला क्वेश्चन आपसे है बेटा, क्या टीडीएस के प्रोविजन लगेंगे? अरे उसके अलावा सारा शांत हो जाया करो, टीडीएस लगेगा या नहीं कटेगा? पहले क्वेश्चन में कभी नहीं कटा, क्यों नहीं? शांत, टीडीएस काटेगा, आराम से चल, हड़बड़ा मत। अब ये पेमेंट कर रहा है, ये पेमेंट कर रहा है, टीडीएस कटेगा या नहीं कटेगा? बेटा नवंबर आ जाएगा, आंसर दे दे, मैं आगे बढ़ू, बता ना लायक क्यों नहीं कट रहा? वैल्यू ऑफ सप्लाई ढाई लाख से ज्यादा नहीं है तो पेमेंट तो होगी पर उसके ऊपर टीडीएस नहीं कटेगा। रटने वाले बच्चे ध्यान दो, नालायक मैं क्या सिखा रहा हूं और ये क्या सीख रहे होते हैं। मैं कह रहा हूं टीडीएस नहीं कटेगा, बच्चा सीख रहा है जीएसटी नहीं लगेगा, उसे लग रहा है जीएसटी के दायरे से बाहर। मैं कह रहा हूं भाई टीडीएस डिडक्ट नहीं होगा। बच्चा क्या पढ़ रहा है इसको साहब, बच्चा ये पढ़ रहा है कि आपका जीएसटी चार्ज नहीं होगा। वो जीएसटी चाहे दस रुपए की चीज हो, जीएसटी तो क्या होना है, चार्ज होना है। टीडीएस कटे या ना कटे उसके लिए कंडीशन है ढाई लाख वाली। तो ये याद रखना, ये फाइनल के बच्चे दुखी करते हैं, सर जीएसटी क्यों लग रहा है जब टीडीएस ही नहीं है? तो इन दोनों में क्या लेना देना है भाई? जीएसटी तो हमेशा ही क्या होगा, बिल के ऊपर चार्ज होगा। हाँ वो अलग बात है साहब कि टीडीएस कटे या ना कटे, इस क्वेश्चन में कोई टीडीएस नहीं कटेगा। क्यों? As value of supply does not exceed ढाई lakh, as value of supply does not exceed ढाई लाख, टीडीएस नहीं कटेगा, जीएसटी लगेगा। कहीं पता चले इसमें जीएसटी ना लगाओ, ढाई लाख से कम के बिल पे जीएसटी ही नहीं, ऐसा कुछ नहीं सिखा रहा हूं भाई मैं। टीडीएस नहीं कटेगा, ठीक है सर, अब भी फंसोगे तुम नालायकों। समझ में आ गया एग्जाम्पल वन, बढ़ू आगे। Example two, supplier Jain limited, recipient ONGC government company. पहले तो यही पता ना चले कि ये भी स्पेसिफाइड है या नहीं है, ये स्पेसिफाइड है या नहीं है, है government company, public sector undertaking. चलो कितना मजा है ना, यही ना पता चले। चलो वापस आओ, वैल्यू ऑफ सप्लाई दो लाख चालीस हजार, जीएसटी अट्ठारह परसेंट, कैलकुलेटर यूज करके बताओ जल्दी से।
Eighteen thousand, fourteen, forty three thousand दो सौ तिरतालीस, दो सौ दो, तिरासी, दो सौ। अब ये इसको पेमेंट कर रहा है, ऊपर ध्यान दे नालायक। राइटिंग के अलावा क्या दिक्कत समझ में आ रही है जल्दी बता, क्या क्वेश्चन पूछूँगा, कहाँ तक मेरी सोच जा रही होगी। जो ढाई लाख देखने हैं वो बिफोर जीएसटी देखने हैं या आफ्टर जीएसटी? मैं बोलूँगा, मैं बोलूँगा फर्क क्या पड़ेगा। अगर बिफोर जीएसटी देखना है तो टीडीएस नहीं कटेगा, अगर ढाई लाख आफ्टर जीएसटी देखना है तो इस केस में भाई टीडीएस काट के क्या होगी, पेमेंट होगी। आप इस कंपनी के CA मुंशी जी, डायरेक्टर आपसे सलाह ले रहे हैं भाई टीडीएस काटे या नहीं काटे। ओएनजीसी के चार्टर्ड है बेटा आप, की कहती है पुत्र, जो तू कह दे वो, चाहे गलत पढ़ाना पड़ जाए मुझे। सर मेरे ना क्वेश्चन ही समझ में नहीं आ रहा। क्वेश्चन ये है ढाई लाख में जीएसटी ले या ना लें, सीधा मुद्दे पे आओ ना। नहीं, यही यस, दो ही आंसर होते हैं, दोनों आंसर दे दिए नालायकों ने। GST is not a part of value, GST is not a part of value. Valuation वाले चैप्टर में भी पढ़ाया था, वैल्यूएशन वाले में पढ़ाया था। सबसे पहली कंडीशन तो यही थी, tax element GST, CGST, SGST, IGST, UTGST is not a part of value. तो सेम कहानी यहाँ पर है बेटा, ढाई लाख में tax एलिमेंट कंसीडर नहीं करना। तो at the time of making payment no TDS as value of supply does not exceed rupee ढाई लाख। और नोट डालो नालायको, GST element is not a part of value. Hindi में ढाई लाख में जीएसटी वाला एलिमेंट नहीं आएगा, ढाई लाख में जीएसटी वाला एलिमेंट नहीं आएगा। नहीं आया ना समझ में? पक्का? बढ़े आगे, एक लेवल अप करूँ या सेम रिपीट करता रहूँ? एक एक लेवल अप करते रहना। Example three, supplier Jain book depot, रिसिपिएंट, अरे नालायक एक्चुअल एग्जांपल ले रहा हूं दोस्त, दिल्ली गवर्नमेंट या ये एमसीडी वाले स्कूल, गवर्नमेंट स्कूल या MCD school, supplier Jain book depot, recipient है बेटा गवर्नमेंट स्कूल, एमसीडी स्कूल। स्कूल वाले क्या करते हैं बेटा, ये बुक्स या कॉपी फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड करते हैं, गवर्नमेंट में मिलती है ना, तो गवर्नमेंट खुद थोड़ी ना छाप रही है, वो बाहर से परचेज कर रही है। तो पहले तो चेक करो रिसिपिएंट स्पेसिफाइड है या नहीं है। सर इस चैप्टर में रिसिपिएंट हमेशा स्पेसिफाइड होगा तभी क्वेश्चन बनेगा, ये भी बिल्कुल ठीक है। तो ये भी क्या है, स्पेसिफाइड है। वैल्यू ऑफ बुक्स 20 लाख, जीएसटी एग्जाम्प्ट, बुक्स के ऊपर एक्चुअल में जीएसटी एग्जाम्प्ट है। और अब ये इसको पेमेंट कर रहा है। प्लीज शांत रहना, बड़ा मजा आएगा, आंसर चटपटे आएंगे। वैल्यू ऑफ बुक्स 20 लाख, जीएसटी है ही नहीं इसके ऊपर, ये इसको अब पेमेंट कर रहा है। रिसिपिएंट रजिस्टर्ड है, सॉरी सप्लायर रजिस्टर्ड है, रिसिपिएंट स्पेसिफाइड है, वैल्यू ऑफ सप्लाई 2.5 लाख से ज्यादा है। हाँ जी बेटा, आपसे टीडीएस कटेगा या नहीं कटेगा? टीडीएस कटेगा, क्यों? क्योंकि 2.5 लाख से ऊपर और सारी कंडीशन सेटिस्फाइड है। साइलेंट जब भी हो भाई ये रजिस्टर्ड है, कहीं उल्टी सीधी कोई अजम्पशन ले लो, स्यापा ही खत्म कर दो, क्या हो जाएगा बेटा? टीडीएस डिडक्ट होगा। क्या कहता है बेटा सबसे लास्ट में? हाँ मेरे हिसाब से टीडीएस नहीं कटना चाहिए। क्यों? गवर्नमेंट स्कूल में सप्लाई जानी चाहिए तो उसके ऊपर टीडीएस नहीं कटना चाहिए। ओब्लिक ओएनजीसी कर तू, ओब्लिक आईसीएआई कर, फिर टीडीएस कटेगा। नालायक स्कूल है तो नहीं कटेगा, ओएनजीसी आईसीआई कर दूं तो कटेगा। है तो सारे स्पेसिफाइड ही है। <clears throat> Taxable supply, taxable supply, taxable supply, इसके ऊपर क्या होगा? नालायक और टीडीएस डिडक्ट होता है। उल्टा बोल दो, एग्जेम्प्टेड सप्लाई के केस में <clears throat> कोई टीडीएस बेटा डिडक्ट नहीं होता। ठीक है साहब, वैल्यू ऑफ सप्लाई 2.5 लाख से ज्यादा है, but taxable value shall be taken into consideration. तो ये टैक्सेबल तो है ही नहीं है, तो एग्जेम्प्टेड है। सर ये कहाँ लिखा, कितना बड़ा बड़ा लिखा है? No TDS deduction in case of exempted supply.
सर पर ढाई लाख से तो ऊपर है। अरे ढाई लाख टैक्सेबल वाले देखने हैं सर, ढाई लाख से तो ऊपर है, टैक्सेबल वाले देखने हैं सर। एक बार लास्ट टाइम सर, ढाई लाख से तो ऊपर है, टैक्सेबल वाले देखने हैं। ठीक है, एग्जाम्पल तीन में कोई दिक्कत? बढ़ू आगे। Example for supplier Jain limited, GST registered, उसमें स्यापे नहीं, रिसिपिएंट एमसीडी, ये क्या कर रहा है भाई इनको, ये इनको दे रहा है open gym instrument for park. पार्कों में नहीं लगे होते ओपन जिम इंस्ट्रूमेंट? अरे हाँ करो नालायक हो, ऐसे तो घुमाते भी रहते हैं मैं। तो एमसीडी खुद थोड़ी ना बना रही है। प्लीज प्लीज थोड़ा सा दिमाग खोलने की कोशिश कर रहा हूं कि क्या चल क्या रहा होगा प्रैक्टिकल। अब मैं क्या सप्लाई कर रहा हूं, मैं वो ओपन जिम इंस्ट्रूमेंट सप्लाई कर रहा हूं। कौन है बेटा मेरा बायर, कौन है? एमसीडी। एमसीडी कौन है? Specified person. अब मैंने इनका बिल बनाया, वैल्यू ऑफ सप्लाई दस लाख, अट्ठारह परसेंट वाला एक अस्सी, टोटल ग्यारह अस्सी, और अब ये मुझे पेमेंट कर रहे हैं। टीडीएस कटेगा ये तो मैं बताऊंगा, टीडीएस कटना है ये तो मैं बता रहा हूं बेटा। तीनों कंडीशन सेटिस्फाइड है, रजिस्टर्ड है, स्पेसिफाइड है, टैक्सेबल वैल्यू क्या है ढाई लाख से ज्यादा। कोई टीडीएस ग्यारह अस्सी का दो परसेंट या दस लाख का दो परसेंट? अच्छा एक और नहीं आंसर, ये तो मैं भूल ही गया। या एक अस्सी का दो परसेंट, भाई दो परसेंट टीडीएस तो कटेगा, ये किसका दो परसेंट टीडीएस डिडक्ट हो? मैं बोलूं, अब मैं बोलूंगा नंबर वन दस लाख, नंबर टू एक लाख अस्सी हजार जीएसटी एलिमेंट पे टीडीएस कटेगा, नंबर थर्ड बेटा ग्यारह अस्सी टोटल पे टीडीएस कटेगा, नंबर फोर इसकी इच्छा होती है किसी पे भी काट ले, आंसर इज दस लाख वैल्यू पे। आंसर इज वैल्यू पे क्या होता है बेटा आपका टीडीएस डिडक्ट होता है। प्लीज शांत। TDS at the rate of two percent shall be deducted on ten lakh.
तो पेमेंट भी तो मान के चल रहा हूँ कि पेमेंट कर दी ग्यारह अस्सी की मान ले, तो टीडीएस अभी ग्यारह अस्सी नहीं, पेमेंट कर दी कितनी करेगा बताता हूँ अभी, एक बार तो लिख। दस लाख का बीस परसेंट कितना, दस लाख का दो परसेंट कितना हो गया? बीस हजार। तो ये इसको ग्यारह अस्सी नहीं देगा, ये इसको कितना देगा? ग्यारह लाख साठ हजार, और बीस हजार रुपये इसके नाम से जमा करा देगा अगले महीने की दस तारीख को। वैल्यू पे टीडीएस कटता है, ठीक है ना। GST is not a part of value. समझ आ रहा है कुछ कुछ? अरे सर कुछ ही कुछ आ रहा है, आ गया। अभी बहुत सारे एग्जाम्पल हैं, टेंशन नहीं। कहने का मतलब जीएसटी वाले पोर्शन के ऊपर टीडीएस नहीं कटता, वैल्यू के ऊपर टीडीएस कटता है। चलो जी, example number five, supplier Kamla enterprise Delhi, recipient Mohalla clinic, client है बेटा कमला एंटरप्राइज, ये दवाइयां देता है, जो मोहल्ला क्लिनिक नहीं है, नाम सुन रखे होंगे दिल्ली गवर्नमेंट के, चलते नहीं। अरे हमें ये पढ़ना है क्या चलते हैं नहीं चलते, हमें तो पेमेंट आ रही है, टीडीएस कटे या ना कटे ये देखना है। चलो, कॉन्ट्रेक्चुअल वैल्यू है पचास लाख। क्या मतलब है इसका? दिल्ली गवर्नमेंट और कमला एंटरप्राइज के बीच में कॉन्ट्रैक्ट हुआ है बेटा कि पचास लाख की दवाइयां क्या करेंगे जी, सप्लाई करेंगे। टेंडर होते हैं इनके, टेंडर बेस चलता है बेटा। टेंडर में जो एल वन में होता है, लोअर वन, वो बिड क्या हो जाती है, फाइनल हो जाती है। किसी ने पचास लाख की बिड लगाई होगी, किसी ने पचपन की, किसी ने साठ की, लेटेस्ट से इनका कॉन्ट्रैक्ट हो गया। कमला इंटरप्राइज पचास लाख का माल किसको देगा बेटा, ये दवाइयां मोहल्ला क्लिनिक को देगा। तो ये एक ही बारी में देके आ जाएगा, ले पचास लाख की दवाइयां। अब ये बिट्स एंड पीसेस में क्या होती रहती हैं, सप्लाई होती रहती हैं। कॉन्ट्रैक्ट है पूरे एक साल का। पहला इनवाइस बना, इनवाइस वन, एक लाख का, पाँच परसेंट जीएसटी दवाइयों पे बाय एंड लार्ज पाँच ही है। फिर इनवाइस टू, अलग अलग सप्लाई होती रहती है। ये मान लेते हैं अस्सी हज़ार का पाँच परसेंट जीएसटी कितना हो गया भाई? चार हज़ार, चौरासी हज़ार। दिल्ली गवर्नमेंट ने इसकी पेमेंट कर दी। सप्लायर रजिस्टर्ड है, रिसिपिएंट स्पेसिफाइड है, उस झगड़े में तो मैं जा ही नहीं रहा, ठीक है जी। Value of supply contractual value ढाई लाख से ज़्यादा है, इनवाइस ढाई लाख से कम के हैं, टीडीएस कटे या ना कटे? दिक्कत समझ में आ रही है? ऊपर एक ही इनवाइस था, एक ही वैल्यू थी, कोई दिक्कत नहीं है। अब थोड़ा प्रैक्टिकल अगर महसूस कर पा रहे हो बेटा, प्रैक्टिकल तो कॉन्ट्रेक्चुअल वैल्यू अलग होती है, उसके इनवाइस अलग अलग बनते रहेंगे। ये तो टेंडर बेस्ड काम होता है कि पूरे साल का हमने टेंडर दे दिया, पूरे साल का टेंडर है, फिर रिक्वायरमेंट जैसे जैसे होगी वो मंगवाते रहेंगे, इधर हम सप्लाई करते रहेंगे। आईसीएआई इसकी जो बुक छप रही है, किसी को टेंडर दे रखा होगा बेटा इन्होंने कि आपके पास ये टेंडर आ गया, तो एक ही दिन में छाप के थोड़ी ना भेज रहा है यार वो, कुछ अब छप गई, कुछ तीन महीने के बाद, फिर तीन महीने के बाद, ऐसे सिस्टम चलता होगा। जब जब वो भेजेगा तब तब बिल आएगा बेटा। अब उसके बाद क्या हो रही होगी, पेमेंट हो रही होगी। एक्सपर्ट क्या कहते हैं, कैसे सिस्टम चले? पहले तो ये बताओ टीडीएस कटे या ना कटे? यस, कॉन्ट्रेक्चुअल वैल्यू ढाई लाख से ज्यादा, इनवाइस वैल्यू कहीं नहीं लिखा लो में, लो में क्या लिखा हुआ है बेटा? कॉन्ट्रेक्चुअल वैल्यू ढाई लाख से ज्यादा। तो कॉन्ट्रेक्चुअल वैल्यू क्या है बेटा? ढाई लाख से ज्यादा। पेमेंट के ऊपर क्या लगेगा साहब? टीडीएस कटेगा। मैं मान के चल रहा हूं सारी पेमेंट हो गई, तो TDS at the rate of two percent will be deducted. इसका दो परसेंट वैल्यू का, इतना टीडीएस काट के अगले महीने की दस तारीख तक जमा करवा देगा दिल्ली गवर्नमेंट। और जितना ये जमा करवाएंगे कमला इंटरप्राइज के किस में आ जाएगा वो? इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर में। What I am trying to telling you is बेटा कॉन्ट्रेक्चुअल वैल्यू देखनी है, इनवाइस वैल्यू कंसीडर नहीं करनी, ठीक है। अगर क्वेश्चन में केवल इनवाइस वैल्यू हो, जैसे ऊपर वाले क्वेश्चनों में केवल इनवाइस था, तो वहां पर मान के चलना कॉन्ट्रेक्चुअल वैल्यू भी वही है, इनवाइस वैल्यू भी वही है। इस वाले क्वेश्चन में अलग अलग आ गई बेटा। कॉन्ट्रैक्ट पचास लाख के हैं, गवर्नमेंट कॉन्ट्रैक्ट होता है ऐसे ही है बच्चे कि कॉन्ट्रैक्ट तो पूरे साल के हो जाते हैं और बिट्स एंड पीसेस में फिर सप्लाई होती रहती है। दवाइयां एक बारी में नहीं है, पंद्रह पंद्रह दिन बीस बीस दिन के स्लॉट में मंगाते हैं, खत्म हो गई फिर भेजो, खत्म हो गई फिर भेजो, ऐसे चलता है बेटा ये।
नहीं आया? Are you sure? Shall I move on? Example number 6, हर एंगल से रिवाइज करते हैं। Supplier Jain publisher, recipient ICAI, Jain publisher, Jain stationery, कुछ भी ले लो यार। आईसीआई के ऑफिस में भी स्टेशनरी लग रही है, तो वहाँ के प्रेसिडेंट खरीद के ला रहे हैं, तलाटी साहब जा रहे हैं बेटा, सिंगल साहब जा रहे हैं, कौन जा रहा है ये खरीदने? और बैग लेके जाते होंगे, दरियागंज बगल में ही है, वहाँ से खरीद लाते होंगे। क्या चल क्या रहा है भाई, ये टेंडर बेस होता है सब, ये सारा का सारा क्या है साहब, टेंडर बेस्ड होता है। तो वो मान लो वैल्यू ऑफ सप्लाई बिल बना के दे दिया बेटा इन्होंने 5 लाख का, स्टेशनरी पे कितने परसेंट है यार, 12, मुझे नहीं पता, कोई हमसे परसेंटेज पूछेगा भी नहीं। प्रैक्टिकल समझना क्या है, टैक्सेबल सप्लाई है, जीएसटी नजर आने का मतलब टैक्सेबल है, रिसिपिएंट स्पेसिफाइड पर्सन है, सप्लायर जीएसटी रजिस्टर्ड है, सारे पॉइंट सेटिस्फाइड है, 2.5 लाख से ऊपर। प्रैक्टिकल चलता क्या है, मैंने बिल तो दे दिया, मैं धक्के खा रहा हूँ, दुहाई है पेमेंट दे दो, दुहाई है पेमेंट दे दो। गवर्नमेंट है बेटा, घर पे देर भी है अंधेर भी है, नहीं सुना है वर्ड, गवर्नमेंट के घर देर भी है अंधेर भी है, धक्के खिला रहे हैं, नालायक पेमेंट ही नहीं कर रहे। पेमेंट आई 1 लाख की, किस्तों में देते हैं वो भी तरसा तरसा के। हाँ जी, टीडीएस तो कटेगा ये मैं बताऊँगा, टीडीएस तो डिडक्ट होगा ये मैंने बताना है, सारे पॉइंट सेटिस्फाइड हैं। 5 लाख का 2%, 1 लाख का 2%, क्या कहते हैं, समझ में आ रहा है? टीडीएस तो डिडक्ट होगा, वो तीनों कंडीशन सेटिस्फाइड हैं। टीडीएस कटता कितने पे है? पेमेंट पे। जितनी जितनी पेमेंट हो रही है उसके ऊपर क्या होता रहेगा बेटा, टीडीएस डिडक्ट होता रहेगा। तो यहाँ पर टीडीएस जो डिडक्ट होगा 2%, मैं मान के चल रहा हूँ इंटर स्टेट सप्लाई होगी, इंट्रा स्टेट होगी तो वन वन परसेंट, ठीक है ना। TDS will be deducted at the rate of 2% on 1 lakh. जितनी पेमेंट होती है उसके ऊपर टीडीएस डिडक्ट होता है।
जब जब पेमेंट होगी, जितनी जितनी पेमेंट होगी उसके ऊपर टीडीएस कटेगा। इसको हिंदी में कहीं याद कर लो, जब जब पेमेंट होगी, जितनी जितनी पेमेंट होगी उसके ऊपर टीडीएस क्या होगा बच्चे, डिडक्ट होगा। नहीं आ रहा सर, पक्का? चले आगे, एग्जाम्पल सेवन चेक करता हूं जरा। Supplier Jain publisher stationery, recipient ICAI, एक तो पार्टिकुलर वैल्यू जीएसटी, एक तो हमने इनको दी बेटा स्टेशनरी आइटम, क्या नाम होता है, क्या यूज कर रहा होगा आईसीआई, पेपर वेपर, पेपर पेंसिल जो भी है, पेन, स्टेशनरी आइटम पाँच लाख की बारह परसेंट वाली है साठ हजार। एक इन्होंने इनको बुक्स भी दी छाप के, चार लाख की एग्जाम्प्ट है। दोनों सप्लाई हो गई, टैक्सेबल भी और एग्जाम्प्ट भी। नौ लाख जीएसटी कितना हो गया भाई, साठ हजार, और इसने सारी पेमेंट कर दी, all payment made, all payment made. TDS कटेगा ये मैं बताऊंगा कितने पे। परफेक्ट, अब समझ में आने लग गया आपको। टैक्सेबल वाली सप्लाई के ऊपर ही टीडीएस डिडक्ट होता है। तो इस केस में बेटा TDS at the rate of two percent, TDS at the rate of two percent shall be deducted on पाँच लाख।
इसमें कोई दिक्कत? अगला पहले डिस्कस कर लो, फिर अपने आप लिखते रहना, क्योंकि मैं नहीं लिखूंगा। अगर ये पाँच लाख की जगह एक लाख होता, टोटल छः, पाँच हो गया बेटा, ये एक प्लस चार पाँच, और ओनली टैक्सेबल सप्लाई कंसीडर होती है, वो ढाई लाख से ऊपर होनी चाहिए। तो अगला सेम बना दो, इसको एक लाख कर देना, बिल्कुल कट कॉपी पेस्ट, इसी में काटा पीटी मत करना। सर आप भी दोबारा लिखो, मैं तो नहीं लिख रहा, आप दोबारा बनाओ। ये मान लो एक लाख, ये कितना था चार लाख, ये हो गया पाँच, बारह परसेंट के हिसाब से ये बारह हजार, पाँच लाख प्लस बारह, आंसर क्या हो जाएगा भाई? आंसर क्या हो जाएगा? No TDS will be deducted as taxable value does not exceed ढाई लाख। As taxable value does not exceed ढाई लाख। भागा भाग तो नहीं हो रही, समझ आ रहा है ना बेटा? चैप्टर पे कमांड रखना, इसमें से मिलेगा, ये नए चैप्टर आए हैं ये। आई थिंक ये ढाई लाख वाला झगड़ा तो आपके शायद समझ में आ गया हो। एक लेवल करूं आप या इसी टाइप की और प्रैक्टिस कराऊं, है ना? एक लेवल अप करते हैं ना, इस टाइप के स्टेप पे तो बहुत हो गए। एग्जाम्पल नंबर नाइन, टीडीएस खाली गुड्स के केस में है या सर्विस के केस में भी हो सकता है? Value of supply, taxable value of supply ढाई लाख से ऊपर होनी चाहिए, चाहे वो गुड्स की हो चाहे वो सर्विस की हो। आ गया सर समझ में। एग्जाम्पल नंबर नाइन, सप्लायर एडवोकेट है, रिसिपिएंट भेल, गेल, सेल, जो भी कंपनी पसंद हो, गवर्नमेंट कंपनी है ये। भेल बोले तो Bharat heavy electrical limited, GAIL gas authority of India limited, SAIL Navratna company है ये, गवर्नमेंट की नवरत्न उनमें काउंट होती है। कहने का मतलब पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग। यार इसको पहले तो मैं पीएसयू लिखूं, exam में पीएसयू लिखा आएगा, वो बच्चे से इतनी एक्सपेक्टेशन नहीं है कि उसे ये भी पता हो, ठीक है। इसने इसको एडवोकेसी वाली सर्विसेज दी, एडवोकेसी सर्विस एडवोकेट वाली, वैल्यू ऑफ सर्विस 10 लाख, जीएसटी 18%, एक अस्सी, टोटल ग्यारह अस्सी। किससे पूछे पुत्र इसकी क्या खासियत है ये बता। हाँ समझ गया तो बताना। What if supply is covered under RCM? ऊपर वाले जितने भी एग्जाम्पल हैं वो सब फॉरवर्ड के हैं। ये एग्जाम्पल ऐसा एडवोकेट की सर्विसेज याद आ रही है। आरसीएम अगर रिसिपिएंट बिग बिजनेस एंटिटी है तो बिग बिजनेस एंटिटी है ये। पिछले साल की टर्नओवर 10 लाख, 20 लाख, 40 लाख से ज्यादा, करोड़ों में टर्नओवर है इनकी। हाँ जी सर, फिर भी लिख देता हूं हालात को देखते हुए। Supply is covered under RCM, क्या होगा, की होना चाहिए, के होगा, व्हाट टू डू, की करिए, टीडीएस कटे या ना कटे, दो इंटरप्रिटेशन चेक करना कौन सी ठीक है। मैं दो तीन तरीके से बोलता हूं, आप चेक करना कौन सी इंटरप्रिटेशन ठीक है प्लीज। उससे टीडीएस की क्या जरूरत है, यहां तो tax ही इसको जमा करवाना है। बाकी केसेस में tax रिसिपिएंट जमा नहीं करवा रहा था, tax तो कौन जमा करवाएगा गवर्नमेंट को, सप्लायर। इसके ऊपर तो खाली बस एक ऑब्लिगेशन दी, टीडीएस काट के पेमेंट कर। यहां पर ऑब्लिगेशन ही इसकी है, tax ही ये जमा करवाएगा गवर्नमेंट को, तो टीडीएस काट के करेगा क्या? tax ही ये जमा करवाएगा गवर्नमेंट को, इसको टीडीएस नहीं काटना, इसे 18% के हिसाब से tax जमा करवाना है। इंटरप्रिटेशन 1। इंटरप्रिटेशन 2, आरसीएम नहीं लगेगा क्योंकि टीडीएस वाली कंडीशन सेटिस्फाइड हो गई। ये खाली 2% टीडीएस काट के इसको पेमेंट कर देगा और उस पेमेंट के साथ एक चिट्ठी लिख के भेज देगा, मैंने टीडीएस काट लिया, tax चुपचाप जमा करवा दियो। आरसीएम होता है होता रहे, पर तेरे को tax जमा करवाना पड़ेगा क्योंकि मैंने 2% टीडीएस काट लिया। पहला क्या था?
ये tax जमा करवाएगा 18%, टीडीएस नहीं, ये tax जमा करवाएगा 18%। जब tax ही जमा करा दिया पूरा 18, तो टीडीएस का तो क्वेश्चन ही अराइज नहीं होता। दूसरा, टीडीएस तो कटेगा भाई, क्या कहते हैं? If the supply is covered under RCM, provision of TDS shall not apply. ठीक है साहब, तो इस केस में कोई टीडीएस नहीं, पूरा 18% इनको जमा करवाना पड़ेगा। सर बड़ी दिक्कत होती होगी इनके ऑडिट करने जाने में। हाँ, एक आर्टिकल तो ये लगा देंगे, भाई तू ये चेक कर कौन कौन आरसीएम में है। अब इनके ऑडिट शुरू हो जाएंगे ना अगले महीने से अप्रैल में, तो मैं गया तुम्हें ले गया साथ में अपने साथ, दो को एक को लगा दिया मैंने इसमें, तो खाली ये देख भाई ये कौन कौन सा आरसीएम में आ रहा है, उसकी लिस्ट बना के दे कि जो जो आरसीएम में आ रहा है उसमें चेक कर टीडीएस तो नहीं काट रखा। अगर टीडीएस काट लिया रिपोर्ट में डाल कि टीडीएस नहीं कटना था, टीडीएस क्या हो गया, डिडक्ट हो गया। फिर ओएनजीसी के बाकी देख कि बाकी जो भी पेमेंट कर रहा है कॉन्ट्रेक्चुअल वैल्यू निकलवा उनकी, ओएनजीसी से मांग नालायक से कि इससे कॉन्ट्रेक्चुअल वैल्यू बता कितनी है, जहां जहां 2.5 लाख से ऊपर हो वहां चेक कर कि टीडीएस काट के पेमेंट कर रहा है या नहीं। तुम्हारा ऑडिट वाला पेपर तैयार करवा रहा हूं दोस्तों। चलो इस केस में नो टीडीएस। जरा यहां तक उल्टा रिवाइज करो, टीडीएस कब कब नहीं है। नालायकों ने यही चिपका दिया, सारा इकट्ठा रिवाइज कराओ। नंबर 1, सप्लायर अनरजिस्टर्ड है। Number 2, contractual value of supply 2.5 लाख या उससे कम है। नंबर 3, रिसिपिएंट स्पेसिफाइड पर्सन नहीं है। नंबर 4, अगर सप्लाई किसमें कवर हो रही है, RCM. Number 5, exempted supply. Number 5 बोलूं तो क्या आ जाएगा बेटा, एग्जेम्प्टेड सप्लाई। इन 5 केसेस में टीडीएस के प्रोविजन अप्लाई नहीं होंगे। लिखें एग्जाम्पल तो हो गए बेटा, अब ये क्रक्स लिखो कि कहां कहां टीडीएस नहीं लगता। Provision of TDS shall not apply in the following cases. कुछ तो ये हैं जो मैंने अभी पढ़ा है, कुछ और नए हैं। बस ये चैप्टर खत्म हो जाएगा बेटा फिर ये। सर जल्दी छोड़ दोगे? यस, जल्दी बच जाओगे बाय डिफॉल्ट। सबसे पहला क्या कंडीशन बनेगी? नहीं कहोगे तो नया चैप्टर शुरू कर दूंगा।
Supplier is unregistered. Supplier is unregistered. Number two, contractual value of taxable supply does not exceed 2.5 lakh. Number third, recipient is not specified person. हमेशा टीडीएस नहीं है, रिसिपिएंट स्पेसिफाइड पर्सन होना चाहिए। Number fourth, in case of exempted supply, exempted supply के ऊपर टीडीएस के प्रोविजन नहीं है। Number fifth, if supplies are covered under RCM. ठीक, अब दो तीन पॉइंट और हैं, वो लिखो फिर समझाऊंगा। 6, supply from one PSU to another PSU. क्या मतलब है इसका? सप्लायर भी पीएसयू है, ये भी तो हो सकता है सप्लायर में लिखा है नहीं रजिस्टर्ड पर्सन, तो ये भी तो पॉसिबल है कि सप्लायर क्या हो बेटा, पीएसयू हो। ओएनजीसी ये सप्लाई कर रहा है भेल को, ओएनजीसी ये सप्लाई कर रहा है बेटा भेल को, तो सप्लायर भी पीएसयू, रिसिपिएंट भी पीएसयू। जीएसटी नहीं लगेगा, जीएसटी लगेगा, टीडीएस के प्रोविजन एप्लीकेबल नहीं होंगे। सातवां पॉइंट ध्यान से, पक्का क्वेरी आएगी, मैं खुद ले लूंगा। When supplier is also specified person, ये क्या हुआ? सप्लायर साइड पे लिखा है एनी रजिस्टर्ड पर्सन, तो इधर भी तो हो सकता है कि सप्लायर भी क्या हो बेटा आपके स्पेसिफाइड पर्सन हो। तो अगर दोनों तरफ कौन हो गए, स्पेसिफाइड हो गए, या दोनों तरफ कौन हो गई, पीएसयू, तो आपका क्या नहीं लगेगा बेटा, टीडीएस के प्रोविजन नहीं लगेंगे। दिमाग में एक चीज आएगी, सर इसको अलग से लेने की जरूरत क्या थी फिर?
आ चुकी होगी ना दिमाग में? ऐसा इसलिए है, ये amendment पहले आई थी, उस टाइम रिलैक्सेशन खाली ये रखी थी कि अगर दोनों साइड पीएसयू हैं तो आपके टीडीएस के प्रोविजन नहीं लगेंगे। फिर उसके तीन महीने के बाद ये आ गया था कि अगर दोनों साइड स्पेसिफाइड पर्सन है टीडीएस के प्रोविजन नहीं लगेंगे। क्रक्स ऑफ द मैटर, अगर ये ना भी हो आज के टाइम, ये इसके अंदर इंक्लूड है। सर दो बार क्यों लिखा है? अरे अभी तो समझाया, पहले केवल ये आया था कि अगर दोनों तरफ कौन है, दोनों तरफ का मतलब क्या है? सप्लायर एंड रिसिपिएंट। अगर दोनों तरफ कौन है बेटा? पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग, तो आपका टीडीएस नहीं लगेगा। इस पे बार बार वार्निंग दे रहा हूं मैं, जीएसटी तो लगेगा, टीडीएस नहीं कटेगा। और फिर उसके बाद लॉ चेंज कर दिया, अगर दोनों साइड स्पेसिफाइड पर्सन है तो भी टीडीएस के प्रोविजन नहीं लगेंगे। पूछूं, ओएनजीसी सर्विसेज दे रहा है इंडियन रेलवे को, तो ओएनजीसी क्या है बेटा आपका? पीएसयू। इंडियन रेलवे क्या है साहब? सेंट्रल गवर्नमेंट के डिपार्टमेंट है, मिनिस्ट्रीज हैं, इनको सर्विस दे रहा है तो नहीं लगेगा। उल्टा हो जाए इंडियन रेलवे ओएनजीसी को तो भी टीडीएस के प्रोविजन एप्लीकेबल नहीं होंगे। Indian railway department of post को सर्विस दे रहा है, बोलो नहीं लगेगा। Department of post Indian railway को सर्विस दे रहा है तो भी टीडीएस के प्रोविजन अप्लाई नहीं होंगे। क्लियर? लास्ट, इसे तसल्ली से समझना, इसमें भी बच्चे फंसे रहते हैं। Location of supplier, location of supplier and place of supply located in one state. क्या क्या चीज? Location of supplier and place of supply, ये दोनों चीजें क्या हैं? एक स्टेट में है। एंड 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 इकट्ठा है ये condition. And location of recipient is in another state. इस कंडीशन को मैं अपनी तरफ से नाम दे रहा हूं कंडीशन वन। क्या है condition one? Location of supplier and place of supply same state में होने चाहिए, यानी कि इंट्रा स्टेट सप्लाई हो गई। सेम स्टेट में होती है, क्या होती है? इंट्रा स्टेट। रिसिपिएंट कहां का होना चाहिए? दूसरे स्टेट का। ये कंडीशन नंबर टू। ये दोनों कंडीशन सेटिस्फाइड हैं तो टीडीएस नहीं कटेगा। ये दोनों कंडीशन सेटिस्फाइड हैं तो टीडीएस नहीं कटेगा। रट लो, लॉजिक समझाऊंगा, समझ में आ जाए बहुत बढ़िया, नहीं समझ में आए और ज्यादा बढ़िया, रट लेना। खत्म हो गया। Location of supplier, place of supply in one state, recipient is in another state, TDS के प्रोविजन नहीं लगेंगे। समझे बेटा? पहले सात में तो कोई क्वेरी नहीं है, वन टू सेवन, आठवें पे आओ और मेरे साथ साथ लिख रहे हो आप। एक इशू दिखाता हूं, दिक्कत। सप्लायर, साथ साथ लिखो, ये है बेटा जैन कंस्ट्रक्शन कंपनी दिल्ली की। दिल्ली में बेटा सारे भवन बने हुए हैं, हिमाचल भवन, हरियाणा भवन, पंजाब भवन। एक तो एम्बेसीज होती है पूरे वर्ल्ड की चाणक्यपुरी में, बाहर की एक स्टेट वाले भी तो रिप्रेजेंटेशन है। मोदी गवर्नमेंट को काम है हरियाणा गवर्नमेंट से, तो हरियाणा वाले को क्या दिल्ली में बुलाएंगे? उनका दिल्ली में क्या बना हुआ है? हरियाणा भवन बना हुआ है, पंजाब भवन है। हर स्टेट के अपने अपने क्या बने हुए हैं बेटा यहाँ पर साहब ऑफिसेज हैं। हर स्टेट के दिल्ली में क्या है बेटा ऑफिस। <clears throat> रिसिपिएंट मान लेते हैं तमिलनाडु गवर्नमेंट। कहाँ का है भाई ये? तमिलनाडु। सप्लायर आपका जैन कंस्ट्रक्शन कंपनी दिल्ली की, रिसिपिएंट है आपका बेटा तमिलनाडु गवर्नमेंट तमिलनाडु की। इनका दिल्ली में है तमिलनाडु भवन, लोधी रोड के पास। इनका दिल्ली में क्या है बेटा? तमिलनाडु भवन इन दिल्ली। <clears throat> इनको इस भवन का लिए बेटा रिपेयर या कंस्ट्रक्शन सर्विस लेनी है। बिल्कुल आराम से चलना। सप्लायर दिल्ली का जीएसटी रजिस्टर्ड है, रिसिपिएंट कौन है बेटा? तमिलनाडु गवर्नमेंट। उनका दिल्ली में है तमिलनाडु भवन लोधी रोड पे, उसके लिए उनको क्या लेनी है? कंस्ट्रक्शन सर्विस, रिपेयर या रिनोवेशन सर्विस। ठीक है साहब। अब इसने बेटा कंस्ट्रक्शन और रिपेयर सर्विसेज दी इस भवन के लिए। आराम से चलो, इसका प्लेस ऑफ सप्लाई बताओ। बारह तीन, place where immovable property is located. याद आ रहा है? चैप्टर पढ़ा चुका हूं। बारह तीन, place where Immovable property, IP का मतलब immovable property is located, that is Delhi. Supplier Delhi का, place of supply Delhi, recipient कहाँ का है? तमिलनाडु का। अब इसे जो बिल बनाएगा, वैल्यू पचास लाख, बिल पे कौन सा tax लगाएगा भाई? ये इंट्रा स्टेट सप्लाई होगी ना सर, कैसे हो गई दिखाओ तो सही। ये देखो, लोकेशन ऑफ सप्लायर कहाँ पर है भाई? दिल्ली। प्लेस ऑफ सप्लाई बचपन में ही पढ़ा के आ गया था, अगर दोनों चीजें सेम स्टेट में होती हैं इंट्रा स्टेट, इंट्रा में कौन सा tax लगता है? सी और एस। अट्ठारह परसेंट है कंस्ट्रक्शन पे, मान लेते हैं नाइन परसेंट ईच। टीडीएस तो मैं बाद में देखूंगा, पहले बाकी दिक्कतें समझ में आ रही है नहीं आ रही हैं। हाँ जी, तो कितना हो जाएगा भाई ये? साढ़े चार लाख, साढ़े चार लाख टोटल बिल हो गया फिफ्टी नाइन लाख, और इसने इसको पेमेंट कर दी। अब जरा लास्ट पॉइंट में फिट करके देखो कि सारी कंडीशन सेटिस्फाइड हो रही हैं, आराम आराम से। Location of supplier Delhi, place of supply Delhi, condition one तो सेटिस्फाइड हुई, ये तो थी कंडीशन वन। कंडीशन टू बोलना, लोकेशन ऑफ सर्विस रिसिपिएंट कहाँ के हैं साहब? तमिलनाडु। तो इस केस में बेटा क्या होगा, दोनों कंडीशन सेटिस्फाइड है, नो टीडीएस। दोनों कंडीशन सेटिस्फाइड है, टीडीएस के प्रोविजन नहीं लगेंगे। ये कंडीशन चेक कर लो बेटा, ये सेटिस्फाइड हो रही है नहीं हो रही है। पॉइंट नंबर एट वाली हो रही है? कोई एक बच्चा लॉजिक बताए, गवर्नमेंट को क्या दिक्कत है टीडीएस काट लेते तो? कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ तो हरेसमेंट हो रही होगी, तभी इसलिए मना कर दिया भाई टीडीएस मत काट, सारी पेमेंट कर दे। अदरवाइज तो दिक्कत क्या थी, खाली एक दो परसेंट ही तो रेट है, कहीं ना कहीं दिक्कत आ रही होगी इसलिए लो बना दिया भाई इस केस में टीडीएस नहीं कटेगा। बोल बेटा।
क्लिक कर रहा है बच्चे के। सर तमिलनाडु गवर्नमेंट टीडीएस काटेगी, वो जो टीडीएस काटेगी वो जमा करवाएगी, वो तो तमिलनाडु के अकाउंट में चला जाएगा। ये टीडीएस तमिलनाडु में काट रही होगी ना, पेमेंट तो तमिलनाडु से हो रही है। अब वो पेमेंट टीडीएस काट के क्या करेगी, वो डिपॉजिट करवाएगी। वो डिपॉजिट कहाँ करवाएगी बेटा, तमिलनाडु में। वो फिर इसके इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर में कभी आएगा ही नहीं, क्योंकि वो तो किसके पास जा रहा होगा बेटा, तमिलनाडु गवर्नमेंट के पास। भाई वो टीडीएस काट लेगी, एक परसेंट सीजीएसटी, एक परसेंट एसजीएसटी, और वो जमा करवाएगी तमिलनाडु गवर्नमेंट। अब प्रैक्टिकल सोचो, ये जो जमा करवाएगी ये तो तमिलनाडु के अपने पोर्टल पे जमा करवा देगी, अगले महीने की दस तारीख को ये तो जमा करा देगा। इसके बेटा इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर में वो कभी भी रिफ्लेक्ट ही नहीं होगा। ये प्रैक्टिकल डिफिकल्टी आती है बेटा, इसलिए लॉ ने बोल दिया भाई इस केस में टीडीएस ही मत काटो, क्योंकि ये गवर्नमेंट जमा करवाएगी अपने स्टेट में, वो दूसरे स्टेट में ये इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर में कभी भी रिफ्लेक्ट नहीं होगा, उसका नुकसान हो जाएगा अननेसेसरी का, इसलिए मना कर दिया provision of TDS shall not apply. ठीक है, पर मैं रिपीट करना चाहूंगा, ये तीनों कंडीशन सेटिस्फाइड हैं, मतलब ये दो कंडीशन जिसके पॉइंट तीन हो गए, एक दो तीन, तो ही टीडीएस नहीं कटेगा, अदरवाइज तो इसके अलावा कितने मर्जी केस हो टीडीएस के प्रोविजन अप्लाई होंगे। जैसे भी एग्जांपल बनाता हूं फिर आप मुझे बताना। लिखूं, लॉजिक समझ में आया कुछ? कहां हो गया भाई, बाउंस हो गया, समझ आ रहा है? अच्छा सर ये क्या चल क्या रहा है, चलो अब लिखो मेरे साथ और मुझे बताना टीडीएस लगे या ना लगे। पहला कॉलम बना लो लोकेशन ऑफ सप्लायर, दूसरा कॉलम बनाओ प्लेस ऑफ सप्लाई, तीसरा कॉलम बनाओ लोकेशन ऑफ रिसिपिएंट, चौथा कॉलम टीडीएस एप्लीकेबिलिटी। टीडीएस एप्लीकेबिलिटी में पूरा बताना कि दो परसेंट आईजीएसटी कटे या एक परसेंट सीजीएसटी एसजीएसटी कटे। समझ पा रहे हो मैं क्या कह रहा हूं? समझ गए सर। तो पहला सिंपल लेता हूं, दिल्ली दिल्ली, ये भी दिल्ली, मैं भी दिल्ली का, एमसीडी भी दिल्ली, पार्क में जहां पर वो बेटा लगने हैं आपके ओपन जिम इंस्ट्रूमेंट वो भी दिल्ली, सारा ड्रामा ही क्या है साहब दिल्ली में है। क्या हो जाएगा बेटा इस केस में, टीडीएस कटेगा? यस। क्या रेट है? एक एक परसेंट, एक परसेंट सीजीएसटी, एक परसेंट एसजीएसटी। ये नहीं आया सर, पक्का? चंडीगढ़ चंडीगढ़ चंडीगढ़, यस नहीं, क्वेश्चन निपट गया, आंसर देना लाइक यस। क्या हो जाएगा भाई? तीनों ही चीज चंडीगढ़ में है, तो इस केस में क्या हो जाएगा साहब? टीडीएस के प्रोविजन अप्लाई होंगे। रेट बोलना, सीजीएसटी वन, यूटीजीएसटी, ये खाली यूटीजीएसटी की प्रैक्टिस कराई है बस। अब जरा अलग अलग स्टेट में भटकते रहो, दिल्ली, यूपी, एमपी, बस ये देखना जरा आठवां पॉइंट तो नहीं लग रहा। पहले तो ये चेक करो कि आठवें में आ रहा है नहीं आ रहा है। आठवें में कब आता है? जब location of supplier, place of supply दोनों सेम स्टेट में होती, तो ये आठवां तो नहीं है। अब क्या हो जाएगा भाई, इस केस में टीडीएस कटेगा, क्या होगा साहब? ये nature of supply inter state है, ये location of supply Delhi, place of supply UP, inter state supply है, आईजीएसटी काटेगा वो दो परसेंट। नहीं आ रहा, कुछ है ही नहीं यार। दिल्ली, दिल्ली, यूपी, अब क्या हो जाएगा बेटा? परफेक्ट है साहब, आठवां point, no TDS, location of supplier and place of supply in one state and recipient क्या है बेटा? अनदर स्टेट। करते रहो टाइम पास। कुछ बच गया क्या? या सारे केस आ गए? दिल्ली, मुंबई, मुंबई मतलब महाराष्ट्र, और क्या लूं, ये भी मुंबई। क्या हो जाएगा भाई? टीडीएस कटेगा, आईजीएसटी दो परसेंट। बोले बेटा माइक दो।
सर जो इसमें दिल्ली यूपी एमपी वाला एग्जांपल था,
कौन से वाला? दिल्ली, यूपी, एमपी वाला। हाँ,
हाँ सर इसमें जो एमपी वाला रिसिपिएंट है वो tax पे करेगा, टीडीएस पे करेगा, तो वो भी तो एमपी गवर्नमेंट के पास ही जाएगा।
नालायक आईजीएसटी जमा कराएगा वो पोर्टल पे जाके, आईजीएसटी का आईटीसी मिल जाता है।
तो सर वो स- अ, जो एट कंडीशन है वो भी तो आईजीएसटी नहीं कर सकता? अ, नहीं, अच्छा ठीक है, सॉरी सॉरी सॉरी,
लगे, आईजीएसटी लगेगा इसमें दुष्ट। अभी अभी इसलिए तो पूरा क्वेश्चन बनाया मैंने इतना सारा, ये इसमें लगेगा क्या?
इस पे सी, अ, ठीक है।
समझ आ रहा है ना? तो यहाँ पर समस्या ये होती है, वो काटता इस वाले एग्जाम्पल में एक परसेंट पैंतालीस सौ काटता वो सी, पैंतालीस सौ वो काटता एस, वो जमा कहाँ कराए? वो तो तमिलनाडु में ही जमा करवा पाएगा, तो ये इसके लेजर में कभी नहीं आएगा। हाँ, अगर इसमें आईजीएसटी होता फिर तो कोई दिक्कत नहीं आती, ये आईजीएसटी में जमा करा देता। ठीक है, और पूछो, माइक दें बेटा।
सर जैसे आपने बोला पेमेंट अगर दस दिन के बाद आ रही है तो टीडीएस उस पर कटेगा।
पेमेंट अगर
दस दिन के बाद आ रही है।
पेमेंट दस दिन के बाद आ रहे,
सर जैसे कि जो रिसिपिएंट था is required to pay payment within
recipient is not required to pay payment as and when payment is made then TDS is deducted. मैं ये थोड़ी ना कह रहा हूँ कि दस दिन में पेमेंट करनी है। पूरा क्वेश्चन बोल, कहीं कुछ और दिमाग में चल रहा हो।
sir आपने कहा था अगर रिसिपिएंट को tax पे करना है अगले दस अगले महीने के दस तारीख तक। अगर
अगले महीने की दस तारीख तक टीडीएस जमा करवाना है।
टीडीएस जमा कराना है।
हाँ,
अगर पेमेंट ही दस तारीख के बाद आ रही है।
पेमेंट जब भी करे यार,
अच्छा।
कॉन्सेप्ट समझ में नहीं आया। इनवाइस की डेट आज है, सप्लायर ने आज इनवाइस दिया, आज क्या तारीख है? 18 मार्च 2024। इनवाइस है 5 लाख प्लस 18 परसेंट पाँच नब्बे का, ठीक। इसकी पेमेंट करी टीडीएस डायरेक्टर ने 25 जुलाई 2024 को। तो एक तो एक टीडीएस काटेगा कब? 25 जुलाई को।
उसके
टीडीएस डिडक्ट होगा यहां पर 5 लाख का 2 परसेंट दस हजार।
ठीक है सर।
और अब ये टीडीएस जमा कब होगा?
अगले दस तारीख अगले महीने के दस तारीख।
अगले महीने 10 अगस्त 2024 को।
ठीक है सर।
ऐसे चलेगा ये।
सर मुझे लगा सप्लाई के दस तारीख।
आप इसको एग्जाम्पल में कन्वर्ट करो भाई, हो सकता है किसी और की भी क्वेरी हो जाए। नेक्स्ट एग्जाम्पल लिखो, लिखो, जो भी क्वेरी आती रहे एग्जाम्पल में बनाते रहो। Supplier X limited, recipient specified person, ये है डेट ऑफ इनवाइस आज की, फिर तारीख भूल गया, सत्रह, सत्रह लिख दिया मैंने, कोई नहीं।
पूछना पूछ।
17 मार्च 2024, वैल्यू थी 10 लाख, जीएसटी था 18 परसेंट, एक अस्सी, ग्यारह अस्सी। Date on which payment is made 20 अगस्त 2024। गवर्नमेंट डिपार्टमेंट है नालायक, धक्के खिला रहे हैं 5-6 महीने। पेमेंट कब आ गया मेरे पास? 20 अगस्त 2024 को। तो टीडीएस कब कटेगा बेटा?
बीस अगस्त।
TDS would be deducted on 20 अगस्त 2024। कितना? 10 लाख के ऊपर 2% कितना होता है भाई? 20,000।
20 अगस्त को ये टीडीएस काट लेगा। कब तक जमा कराएगा? TDS would be deposited by 10th September 2024। Otherwise, अच्छा यार इंटरेस्ट भी तो कंप्यूट करवा दूं। Otherwise interest at the rate of 18% per annum shall apply. इसकी इंफॉर्मेशन ये जब अपनी G S T R one file करेगा तो देगा, ये तो अप्रैल में देगा, अप्रैल की सप्लाई है, मार्च की सप्लाई है, 10 अप्रैल को जब अपनी G S T R one देगा इसकी डिटेल देगा, ये जमा भी कराएगा। हाँ, बाद में टीडीएस जो कटेगा वो कैश लेजर में आ जाएगा, बाद में यूज़ कर लेगा। सप्लाई तो ये मार्च की है, तो मार्च की जो G S T R बन जाएगी उसमें दिखाएगा डिटेल ये। बोले बेटा ये समझ में आ गया? इसी में कोई क्वेरी? पक्का ना? चलो बोलो आगे बोल बेटा।
सर, सर जो एग्जाम्प्टेड सप्लाई थी आईटीसी के पॉइंट ऑफ व्यू से आपने काफ़ी सारी बताई थी, इसमें वो आएगी एग्जाम्प्टेड सप्लाई के अंदर?
ना, वो केवल आईटीसी वाले चैप्टर के लिए था।
ठीक है।
यहाँ एग्जेम्प्टेड का मतलब एग्जेम्प्टेड, नॉन टैक्सेबल और क्या क्या होती थी उसमें, निल रेटेड, बस डेफिनेशन वाली।
जो निल रेटेड भी थी उसमें होली एग्जाम्प्टेड भी थी। ठीक है सर। जैसे कि रिसिपिएंट अगर कोई डिपार्टमेंट ही है तो फिर इसमें टीडीएस काटने की ज़रूरत क्यों है? क्योंकि रिसिपिएंट तो टेक इनवॉइस की डिमांड करेगा ही हमेशा, डिपार्टमेंट तो हमेशा करेगा पक्के के अंदर।
अरे बताया ना, वैट के ज़माने से आ रहा है यार, सप्लाई रडार पे आ जाती है।
अच्छा,
वैट में दिक्कत ये होती थी, उस ज़माने में पोर्टल तो थे नहीं, फिजिकल बिल कटते थे, फिजिकल बिल में कुछ दिखा देते थे वो, सेल में कुछ नहीं दिखाते थे, तो पकड़ते थे कहाँ से, टीडीएस काट लेते थे।
अच्छा, अच्छा,
तो पूरा टीडीएस का पर्पस ही ये होता है कि सप्लाई रडार पे आ जाती है।
अच्छा। सर वैसे डिपार्टमेंट तो हमेशा डिमांड करेगा इनवॉइस की।
हमेशा कच्चे में तो ये ले ही नहीं सकता, पक्के में लेता है। और पूछें, चलूँ आगे? सुनो ध्यान से, एक दो समस्या, ये चैप्टर पूरा खत्म हो जाएगा तसल्ली से। इस केस में इसको टीडीएस कितना काटना था? 20,000। इसे कब तक जमा करवाना है? अच्छा पहले इंटरेस्ट की कंप्यूटेशन तो बता दूं यार, एक इंटरेस्ट एग्जांपल नेक्स्ट, एक और बस अभी छोड़ता हूं, 12:30 बजा दूंगा मैं, टेंशन नहीं। आओ तो सही, इसी क्वेश्चन को बेस ले रहा हूं। What would be your answer in above example?
What would be your answer in above example if TDS is actually deposited on 25th October 2024? If TDS is actually deposited on 25th October 2024, compute interest. Compute interest. मैं करवा रहा हूं बेटा। What is the due date of deposit of TDS? आप लिख रहे हैं due date of deposit of TDS 10 September. Actual date of deposit क्या डेट ली थी मैंने? तो डिफॉल्ट हो गया भाई, कितने दिन का हो गया? दिन निकाल लो। डिफॉल्ट कहां से स्टार्ट होगा? 11 से। 10 तो ड्यू डेट है ही। डिफॉल्ट कहां से स्टार्ट होगा? 11 से। कब तक चलेगा? 25 को भी लेंगे। Start immediate after the expiry of due date, ends on till the date of payment. Start immediate after the expiry of due date, ends on till the date of payment. Interest के लिए तीन चीजें चाहिए ना बेटा, रेट ऑफ इंटरेस्ट, अमाउंट और ड्यूरेशन। इंटरेस्ट निकालने के लिए तीन चीजें, रेट ऑफ इंटरेस्ट अपने को पता है 18%, अमाउंट अपने को पता है टीडीएस वाला amount, duration immediate after the expiry of due date, ends on till the date of payment. तो बोलना जरा ये डेज निकाल लो, 45 डेज। तो इंटरेस्ट कितना था? टीडीएस 20,000 था, 20,000 के ऊपर 18% तो पूरे साल का है, तो 45 दिन का कितना होगा? फोर फोर, फ्रैक्शन भी बता मुझे, 443.8। जीएसटी में चाहे tax हो, चाहे इंटरेस्ट हो, चाहे पेनल्टी हो, एक रुपए के मल्टीपल में राउंड ऑफ होती है। income tax में पढ़ाऊंगा 10 रुपए में होती है, जीएसटी में एक रुपए के मल्टीपल में ये राउंड ऑफ होती है। फ्रैक्शन के बाद 50 पैसे या उससे ज्यादा हो, अपर हैंड पे चले जाना। फ्रैक्शन के बाद 50 पैसे से कम हो, इग्नोर कर देना। फ्रैक्शन के बाद कितने पैसे आ रहे हैं? 80 पैसे, तो राउंड ऑफ करके कितना हो जाएगा ये? 444।
जीएसटी में चाहे tax है, चाहे इंटरेस्ट है, चाहे पेनल्टी है, कुछ भी है बेटा, एक रुपए के मल्टीपल में राउंड ऑफ होता है। फ्रैक्शन के बाद 50 पैसे या उससे ज्यादा हो तो अपर हैंड, फ्रैक्शन के बाद 50 पैसे से कम हो तो इग्नोर। अगर ये चार सौ तिरतालीस रुपए बीस पैसे होता इग्नोर, इग्नोर मतलब कहीं पूरा ही जीरो मत कर देना, चार सौ तिरतालीस है इग्नोर, नालायक, लोअर साइड पे, समझ में आ रहा है? ये आएगा बेटा, ठीक है जी। अब आओ मुद्दे पे, बस एक दो छोटी छोटी बात रह गई फिर खत्म, असली में खत्म है फिर ये। इसी क्वेश्चन को बेस लेता हूं, मेरा क्वेश्चन समझना मैं क्या पूछना चाह रहा हूं, क्योंकि मैं एमसीक्यू में जरूर डालूंगा, बदला मैं जरूर लूंगा बेटा। ये क्वेश्चन ये है, इसे टीडीएस काटना है कितना, बीस हजार, ये जमा करवाएगा अगले महीने की दस तारीख तक, और ये मान लो ओएनजीसी है, तो प्रैक्टिकल क्या चल रहा होगा, ओएनजीसी ने दो रजिस्ट्रेशन ले रखे होंगे, एक तो अपनी नॉर्मल टैक्सेबल सप्लाई के लिए जो गैसेस बेच रहा है, एक तो अपनी नॉर्मल सप्लाई के लिए सेक्शन बाईस में ले रखा होगा, एक इसने टीडीएस वाला रजिस्ट्रेशन ले रखा होगा। सर टीडीएस का रजिस्ट्रेशन अलग से होता है? यस, समझ में आ रहा है। जैसे इंडियन रेलवे दो रजिस्ट्रेशन है, एक तो ट्रांसपोर्टेशन ऑफ पैसेंजर सर्विस, उसका रजिस्ट्रेशन अलग, अरे क्योंकि वो भी गवर्नमेंट डिपार्टमेंट है, टीडीएस में भी क्या होगा, उसका रजिस्ट्रेशन होगा। तो ओएनजीसी इसके दो रजिस्ट्रेशन है, ये वाला भी ये वाला भी, यानी कि इसके पोर्टल पे तीनों लेजर होंगे, कैश वाला भी होगा, आईटीसी लेजर भी होगा, लायबिलिटी लेजर भी होगा। अब इसको बीस हजार का टीडीएस जमा करवाना है अगले महीने की दस तारीख तक। क्वेश्चन ये है, क्या ये बीस हजार के लिए आईटीसी यूज कर सकता है? ईमानदारी से क्वेश्चन समझ में आया? मैं ओएनजीसी हूं, मैंने इस पर्टिकुलर मंथ में कुछ टीडीएस काटा, अब वो मैं अगले महीने की दस तारीख तक जमा करवाऊंगा। जमा करवाने के लिए मैं चाहता हूं मेरे बुक्स ऑफ अकाउंट में आईटीसी पड़ा हुआ है करोड़ों रुपए का, क्यों ना मैं उसको यूज कर लूं, क्या वो यूज हो सकता है? अगर हां तो क्यों हां, अगर नहीं तो क्यों नहीं, नहीं तो क्यों नहीं? एक एक करके, एक एक करके। अरे इसके कहां जाएगा, इसको छोड़ तू, अरे इसके तो लेजर में आ जाएगा, इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर में। मैं ये नहीं कह रहा, मेरा क्वेश्चन कुछ और है, मैं ये कह रहा हूं जब ये बीस हजार रुपए जमा करवाएगा क्या ये आईटीसी यूज कर सकता है? क्यों नहीं? लॉ से बताओ। सेक्शन इक्यावन में ऐसा कुछ नहीं लिखा, नालायक।
अरे नालायको रट्टू तो तो एक बात बताओ, इसको छोड़ो, किताबों से बाहर निकल जाओ। एक वैसा ही क्वेश्चन कोई चलते चलते आपसे पूछ ले, रिक्शे वाला बात सुने जरा भाई, ये आईटीसी कहाँ का यूज हो सकता है, तो उसे क्या सलाह दोगे? आप ई रिक्शा पे बैठ के घर जा रहे हो, ई रिक्शा वाला भी CA कर रहा था कभी, वो नहीं हो पाई बेचारे की, उसने आपसे क्वेश्चन पूछ लिया ऐसे ही कि आईटीसी यूज कहाँ हो सकता है, तो उसे क्या जवाब दोगे यार? नहीं मेरी बेइज्जती हो जाएगी बेटा। आईटीसी कहाँ कहाँ यूज कर सकते हैं? सर ये आपने कब पढ़ाया, पूरा चैप्टर खत्म हो गया। आईटीसी कहाँ यूज हो सकता है? Only and only for payment of tax, और वो tax भी आउटवर्ड सप्लाई वाला। सर ये कब लिखवाया? आईटीसी चैप्टर निकालो, स्टार्टिंग का क्वेश्चन देखो कि where this ITC can be use. केवल किसके लिए यूज हो सकता है? आउटपुट tax के लिए। केवल किसके लिए? आउटपुट tax के लिए। लास्ट टाइम आउटपुट tax के लिए। ये ओएनजीसी का आउटपुट tax है नहीं, ये आउटपुट tax थोड़ी ना है, तो टीडीएस है, तो इसके लिए आईटीसी यूज नहीं हो सकता। ये केवल और केवल कैसे जमा होगा? कैश में ही जमा होगा। क्या फट्टे मार रहे हैं, उसके कैश लेजर में कैसे जाएगा, सेक्शन 51 में लिखा होगा, नालायक। ये भी क्रक्स निकाल के रहा है क्योंकि सेक्शन ही एक है 51, और सर ने क्वेश्चन पूछा है तो कहीं ना कहीं वहीं से पाएगा वो। ये है स्मार्ट स्टडी, exam में भटक जाए एज पर सेक्शन 51। लॉजिक समझ में आया नहीं आया? आईटीसी केवल आउटपुट tax के लिए यूज हो सकता है बेटा, इसके लिए नहीं। तो लिखो some important note. Number one, number one, registration of TDS deductor. Registration of TDS deductor is always mandatory under section 24. बेटा दो पर्सन और बता दे जिनके रजिस्ट्रेशन मैंडेटरी होते थे, 10 लाख 20 लाख 40 लाख नहीं देखते थे। हाँ तेज है लड़के नायक। एक तो आरसीएम और, और जहाँ थ्रेशोल्ड देखना ही नहीं, टीडीएस तो हो गया ना बेटा, यही, यही चिपका दिया, यही बना रहा हूं, यही चिपका दिया। एक तो हो गया टीडीएस, एक जो आरसीएम में आते हैं, और पढ़ाया हुआ मैंने एक दौर 9-5 वाले कंपोजिशन स्कीम में मैंने कब बोला मैंडेटरी है, चुप रहो तुम। 9-5 वाले ईसीओ, 9-5 वाले ईसीओ, बेटा 9-5 वाले ईसीओ कौन कौन थे?
हाँ, पैसेंजर ट्रांसपोर्टेशन सर्विस। याद आ रहा है बेटा आपका? हाउस होल्ड वाले तो अर्बन क्लैप वाले, अर्बन कंपनी वाले, होटल अकोमोडेशन वाले, और एक और था कौन सा रहेगा नालायक? परफेक्ट है। तो यहाँ पर अभी तक ये पढ़ा है, इनके रजिस्ट्रेशन क्या होते हैं, मैंडेटरी होते हैं। फिलहाल टीडीएस पे रहो। TDS registration is always mandatory. Number two, TDS so deducted, TDS so deducted, so S O one double zero नहीं, TDS so deducted shall be deposited by TDS deductor only in cash. TDS so deducted shall be deposited by TDS deductor only in cash. बाकी तो सारे नोट कहीं ना कहीं आ गए। वाइंड अप हो गया बेटा अपना ये चैप्टर टीडीएस। ठीक है भाई, टाइम बचा हुआ है, अगला चैप्टर शुरू कर दूं? चलो टारगेट अचीव, आज के लिए इतना ही। आधा घंटा पहले छोड़ रहा हूं बेटा।